तितली जीवन चक्र सबसे पहले मादा तितली पौधों की पत्तियों पर छोटे अंदे देती है तितली के प्रकार के आधार पर अंदे अलग दिख सकते हैं फिर अंदे फूटते हैं और उनमें से एक केटरपिलर निकलता है केटरपिलर पत्तियां खाना पसंद करते हैं और बहुत तेजी से बड़े हो जाते हैं उनके शरीर के कई खंध होते हैं, सामने की ओर छे सच्चे पैर होते हैं और आमतौर पर उनके पेट के साथ छोटे पैर जैसी कई जोड़ी चीजें होती हैं। कोशस्त कीट, फिर बहुत कुछ खाने के बाद केटरपिलर बदलने के लिए तैयार हो जाता है। यह अपनी सुरक्षा के लिए एक विशेश खोल बनाता है जिसे क्रिसलिस कहा जाता है। क्रिसलिस के अंदर केटरपिलर एक सुन्दर तितली में बदल जाता है। और एक दिन, एक सुन्दर तितली प्रकट होती है। क्रिसलिस के अंदर को विए प्रकट प्रकट है।